नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder Study Point में। तो आज से हम लोग पर्यावरण पारिस्थितिकी यानी Environment and Ecology की फ्रेश सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम लोग पर्यावरण और पारिस्थितिकी के जो है कॉन्सेप्ट को भी समझेंगे और उस पर आए हुए जो है विभिन्न क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स को जो है देखते चलेंगे साथ ही में। तो UPTET, UPSSSC और UPPCS इनके लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सीरीज है और UPTET वाले ज़रूर देखें, उनका एग्ज़ाम में जो है Environment and Ecology जो है एक पूरा पोर्शन है। साथ में UPSSSC में भी साइंस के अंतर्गत जो है Environment and Ecology से क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जो है हम सबसे पहले बात करते हैं कि पर्यावरण क्या होता है। तो जीवधारियों और वनस्पतियों के चारों ओर का जो प्राकृतिक आवरण और उनके मध्य जो परस्पर संबंध तथा क्रियाएं होती हैं, इनका अध्ययन जो है पर्यावरण के अंतर्गत किया जाता है। पर्यावरण के प्रमुख घटक कौन से होते हैं? तो सबसे पहले फिजिकल, फिर फिजिकल को हम भौतिक पर्यावरण कहते हैं, फिर जैविक पर्यावरण और सांस्कृतिक पर्यावरण, ये तीन जो है बड़े भागों में इनको बांटा जा सकता है। अब भौतिक या फिजिकल पर्यावरण की बात करते हैं तो ये क्या होता है? ये अजैविक फैक्टर होता है, यानी इसमें जीवित वस्तुओं या जीवित जो है प्राणियों का कोई इसमें सीधा जो है वो नहीं होता है। तो भौतिक पर्यावरण में तीन जो है मुख्य होते हैं। स्थल मंडल पहला होता है, जिसको हम लिथोस्फीयर कहते हैं, यानी पृथ्वी का समस्त स्थलीय भाग। फिर दूसरा घटक होता है वायुमंडल, जिसको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं। इसमें विभिन्न प्रकार की गैसें, जलवाष्प इत्यादि इसमें आते हैं। और जलमंडल जो कि सबसे ज़्यादा विस्तृत है, पृथ्वी पर लगभग सत्तर परसेंट जो है जल मंडल का ही होता है, तो इसको इस हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। इसके अंतर्गत सागर, महासागर, झीलें, नदियाँ, जितनी भी जल वाली निकाय हैं वो सभी इसके अंतर्गत आते हैं। अब जैविक या बायोटिक, तो जैविक घटक में क्या आएंगे, यानी ऐसे जो है प्राणी या जंतु जो जीवित हों। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जंतु पर्यावरण की, जिसको हम फ्लोरल Environment कहेंगे। इसमें सभी जंतु जो है इस श्रेणी में आते हैं। और दूसरा बायोटिक घटक क्या हो गया, जैविक घटक दूसरा हो गया वनस्पति पर्यावरण, या इसको हम Environment फौना कहते हैं। तो फ्लोरा और फौना जो है ये भी शब्द पूछे जा चुके हैं। फ्लोरा शब्द जो है हमेशा जंतु के लिए यूज़ होता है और फौना जो होता है वो वनस्पतियों के लिए यूज़ होता है। फिर तीसरे तरह का जो है, जो पर्यावरण का मुख्य घटक है वो है सांस्कृतिक या कल्चरल। तो इसमें सामाजिक एवं आर्थिक घटक आते हैं, सोशल एंड इकोनॉमिक फैक्टर्स, यानी पर्यावरण के साथ जो मा, मानव की या जंतुओं की क्रियाएं होती हैं उसमें जो सामाजिक संबंध स्थापित होते हैं पर्यावरण के साथ में, साथ ही पर्यावरण से जो हो आर्थिक लाभ प्राप्त किए जाते हैं, वो सभी जो है कल्चरल यानी सांस्कृतिक पर्यावरण के अंतर्गत इनका अध्ययन किया जाता है। अब पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम की संरचना को हम देखते हैं तो इकोसिस्टम में जो है जैविक घटक होते हैं यानी बायोटिक फैक्टर्स होते हैं और अजैविक घटक यानी एबायोटिक फैक्टर्स होते हैं। तो पहले जैविक घटक की बात करते हैं। जैविक घटक को मुख्य रूप से दो तरह से बांटा जाता है, यानी जो भी जीवित जीव जंतु होते हैं वो जैविक घटक के अंतर्गत आते हैं और उसमें पहली कैटेगरी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है स्वपोषी या ऑटोट्रॉफ्स की। यानी ऑटोट्रॉफ क्या होते हैं? ऐसे पौधे या जंतु जो अपने भोजन का स्वयं निर्माण कर लेते हैं तो वो स्वपोषी कहलाते हैं। तो इसमें पौधे यानी प्लांट्स, प्लैंकटन्स, स्मॉल बैक्टीरिया ये सभी इसमें आते हैं और इन्हें उत्पादक या प्रोड्यूसर भी कहा जाता है, क्योंकि ये विभिन्न प्रकार की जो है प्राकृतिक वस्तुओं जैसे सूर्य का प्रकाश इत्यादि से को ग्रहण करके भोजन का निर्माण करते हैं और भोजन जो है फिर आगे जो है परपोषियों तक जो है पहुंचता है। फिर दूसरा जो है जो जैविक या बायोटिक घटक है वो है परपोषी या परोपजीवी। तो इनको इंग्लिश में क्या कहेंगे? पैरासाइट्स कहेंगे। अब इसके नाम से स्पष्ट है, ऐसे पौधे या ऐसे जंतु जो भोजन और ऊर्जा के लिए दूसरे जो है स्वपे स्वपोषी जंतुओं पर या पौधों पर निर्भर करते हैं और उनमें स्वयं अपनी ऊर्जा उत्पादन करने की क्षमता नहीं होती है। तो इसको मोटे-मोटे पहले दो भागों में बांटते हैं हम। पहले होते हैं भक्षक जीव, जिनको प्रीडेटर्स कहते हैं। ये तीन तरह के होते हैं। एक होते हैं शाकाहारी जीव, जो मतलब मांस नहीं खाते हैं, सीधे-सीधे प्लांट्स इत्यादि के जो पार्ट्स होते हैं फलों और जो है अन्य भागों पर अपना भोजन निर्भर करता है उनका, उनको शाकाहारी कहते हैं। मांसाहारी जो दूसरे छोटे जीवों को या बड़े जीवों को खाते हैं तो उनको कार्निवोरस कहते हैं। और सर्वाहारी की कैटेगरी में वो आते हैं जो सब कुछ खाते हैं, यानी वो शाकाहारी भी होते हैं, मांसाहारी भी होते हैं, तो ये सर्वाहारी की कैटेगरी में आते हैं। अब दूसरे तरह के जो परपोषी जीव होते हैं वो होते हैं डीकम्पोजर्स। इनका इसके अंतर्गत कुछ बैक्टीरिया और फंजाई होते हैं जो प्रीडेटर्स जीवों यानी जो भक्षक जीव हैं उनके शरीर पर रासायनिक क्रिया करके उनके शरीर के रासायनिक तत्वों का विघटन कर देते हैं, यानी जो मृत जीव जंतुओं से जो है अपना पोषण प्राप्त करते हैं। तो ये परपोषी जो है जीवों की कैटेगरी हो गई। अब बात करते हैं एबायोटिक फैक्टर, जिनमें मतलब कोई भी सीधे तरीके से जीव जंतु शामिल नहीं है। इसमें जो है पर्यावरणीय जो जैसे स्थल मंडल, जल मंडल इत्यादि हम लोगों ने पढ़ा, उन्हीं के घटक आते हैं। तो इसमें सबसे पहला अकार्बनिक घटक, यानी ऐसे घटक जिनमें कार्बन नहीं पाया जाता है। उदाहरण के लिए विभिन्न प्रकार के लवण हैं, calcium, magnesium, phosphorus, potassium, nitrogen, sulphur तथा वायु गैसें अकार्बनिक घटकों में आती हैं। फिर कार्बनिक घटक जो है यानी कार्बनिक फैक्टर्स में जो है मृत पौधे तथा जंतुओं के कार्बनिक यौगिक जो उनसे प्राप्त होते हैं उनके शरीर से, जैसे प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट, वसा, यूरिया और ह्यूमस, ये सभी जो है मृत जंतुओं के शरीर से, मृत जंतु और पौधों के शरीर से प्राप्त होते हैं। तो ये कार्बनिक, इनमें कार्बन विद्यमान होता है, इसलिए इनको कार्बनिक घटक कहते हैं। भौतिक घटक क्या होते हैं? पर्यावरण के भौतिक घटक होते हैं सूर्य, प्रकाश, हवा, ताप, विद्युत इत्यादि जो है पर्यावरण के भौतिक घटकों के अंतर्गत आते हैं। तो ये एक पारिस्थितिकी तंत्र की एक जो है बृहद संरचना है कि किस प्रकार से जो है पारिस्थितिकी तंत्र में जो है सभी चीज़ें व्यवस्थित होती हैं। अब बात करते हैं इकोलॉजी की कि पारिस्थितिकी क्या होता है और इनसे जुड़े जो है जो फैक्टर्स जो है इम्पोर्टेंट हैं। तो पारिस्थितिकी या इकोलॉजी क्या होता है? वातावरण एवं जीव समुदाय के पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी या इकोलॉजी कहा जाता है। अर्नेस्ट हेकल ने सबसे पहले इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था 1869 में। पारिस्थितिकी तंत्र किसको कहते हैं? इकोसिस्टम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1955 में एजी टैंसले द्वारा किया गया था। पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्रों का एक विशिष्ट प्रकार है और इसकी रचना जैविक एवं अजैविक संगठनों यानी दोनों से होती है, बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स दोनों मिलाकर होती है। यह अपेक्षाकृत स्थित व सम स्थिति में होता है। ये एक खुला तंत्र होता है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया कि पारिस्थितिकी तंत्र किस प्रकार का तंत्र होता है, तो ये एक ओपन सिस्टम या खुला तंत्र होता है तथा विभिन्न आकारों एवं प्रकारों का होता है। अब पर्यावरण और मानव के मध्य संबंध जो आदिकाल से जो चला आ रहा है, तो उसमें किस काल में मानव का क्या स्वरूप था और उसका पर्यावरण में क्या जो है योग रोल था, उसके बारे में पढ़ते हैं। तो आखेट एवं भोजन संग्राहक, जब बिल्कुल शुरुआती मानव की उत्पत्ति हुई थी तो मानव जो है शिकार और भोजन संग्राहक की भूमिका में था। तो उसमें मानव का शरीर कैसा था? जीवी या भौतिक मनुष्य इसको कहा जा सकता था। और ये संबंध कैसा था? ये कारक संबंध था। पशुपालन व पशुचारण उसकी अगली स्टेज आई जब, तो मनुष्य एक सोशल जो है प्राणी या सामाजिक मनुष्य बन गया और इसका रोल क्या हो गया? रूपांतर करता यानी मॉडिफायर हो गया। ये फसलों को उगाने लगा, पशु पक्षियों को पशु पशुओं को चराने से पशुओं से उत्पाद प्राप्त करने लगा, तो ये मॉडिफायर के रोल में आ गया। उसके बाद अगला चरण जो है पौध पालन व कृषि का आया, जिसमें मनुष्य जो है एक आर्थिक प्राणी या आर्थिक मनुष्य के जो है रूप में उभरा और इसमें इसकी भूमिका कैसी हो गई? परिवर्तनकर्ता की हो गई।
फिर वर्तमान युग में विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं औद्योगिकीकरण के काल में मानव जो है प्रौद्योगिकी मानव हो गया और इसकी रोल अब कैसा है, विध्वंस करता है, क्योंकि जितनी भी जो है विज्ञान प्रौद्योगिकी औद्योगिकीकरण से संबंधित गतिविधियां हैं उसके कारण मानव कहीं ना कहीं से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रकृति को भारी नुकसान पहुंचा रहा है, इसीलिए इसका रोल कैसा हो गया, विध्वंस करता या डिस्ट्रॉयर का रोल हो गया। फिर अब कुछ जो है फैक्ट देखते हैं इस पे, अभी आगे जो है और जो है बात चीज़ों पे भी चर्चा करेंगे। तो पर्यावरण एवं वन मंत्रालय का सृजन कब हुआ था? 17 सितंबर 1985 को हुआ था। उस समय श्री राजीव गांधी जो है प्रधानमंत्री थे भारत के। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में पारित हुआ था। इसको छाता विधान भी कहते हैं या इसको अम्ब्रेला लेजिस्लेशन भी कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर परीक्षा में पूछा जा चुका है। गंगा एक्शन प्लान या गंगा कार्य योजना जो गंगा की साफ सफाई को लेकर आई थी वो 1985 में प्रारंभ हुई थी। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 में पारित हुआ था। और राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण जिसको एनजीटी कहते हैं या नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ये अधिनियम 2010 में पारित हुआ था। आगे बात करते हैं पर्यावरण को विकास के साथ किस पंचवर्षीय योजना में जोड़ा गया? चौथी पंचवर्षीय योजना में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। खेती की सबसे पुरानी प्रणाली कौन सी मानी जाती है? झूम कृषि या इसको स्थानांतरित कृषि भी कहते हैं, जो भारत में अभी भी पूर्वोत्तर के राज्यों में जो है की जाती है। इसमें एक स्थान पर जो है जंगल को साफ करके वहाँ पर कृषि कर ली जाती है और उसके बाद जहाँ पर एक बार कृषि कर दी जाती है वहाँ पर फिर दोबारा कृषि ना करके जंगल के अगले क्षेत्र को काट कर वहाँ पर कृषि की जाती है। तो ये कृषि जो है अगर आज की डेट में देखें तो पर्यावरण के लिए एक नुकसानदायक व्यवस्था है ये। प्रथम विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? 5 जून 1973 को प-, प-, पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था और 1972 में जो है इसके लिए घोषणा की गई थी। मेघ बीजन या क्लाउड सीडिंग में किन यौगिकों का प्रयोग होता है? इसमें ठोस CO2 और आयोडीन के यौगिकों का प्रयोग किया जाता है। पर्यावरणीय समस्याओं का प्रादुर्भाव कब से माना जाता है? मतलब ये कब से माना जाता है कि पर्यावरण में जो है ज़्यादा प्रदूषण और ज़्यादा समस्याएं स्टार्ट हुई? तो औद्योगिक क्रांति जो 1860 के दशक में प्रारंभ हुई थी और उसी समय आर्थिक निश्चयवाद का जो है सिद्धांत आया था, तो उससे जो है माना जाता है कि पर्यावरण की समस्याओं का शुरुआत उस काल में हुई। पहली वन नीति की घोषणा कब की गई थी? अठारह सौ चौरानवे में पहली वन नीति घोषित की गई थी। और क्वेश्चन अगर ये आता है कि स्वतंत्रता के बाद पहली वन नीति, तो स्वतंत्रता के बाद पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में थी।
और 1988 में इसको संशोधित किया गया जो राष्ट्रीय वन नीति कहलाई। तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि राष्ट्रीय वन नीति कब लागू की गई तो आपका जवाब होना चाहिए 1988। सामाजिक नदी नीति, ये कार्यक्रम 1988 में शुरू हुआ था। फिर अगला है क्या, सामाजिक वानिकी कार्यक्रम यानी सोशल फॉरेस्ट्री स्कीम जो है ये 1976 में लॉन्च किए गए थे। राष्ट्रीय पर्यावरण नीति, यहाँ पर संशोधन लिखना आवश्यक है क्योंकि इसका जो संशोधन हुआ था 1988 के बाद वो 2006 में हुआ था। जल प्रदूषण नियंत्रण एवं नियमन अधिनियम ये 1974 में पारित हुआ था। ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण एवं नियमन अधिनियम ये सन 2000 में पारित हुआ। और इको मार्क योजना ये जो है 1991 में प्रारंभ हुआ था, जिसमें उन भारतीय उत्पादों को इको मार्क दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण या पर्यावरण के लिए अनुकूल होते हैं। भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत विभाग की स्थापना कब की गई थी? 1982 में की गई थी। भारतीय नवीनीकरणीय ऊर्जा विकास अधिकरण की स्थापना 1987 में हुई थी। धारणीय एवं स्थायी विकास की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रतिपादन कहाँ हुआ था? तो ब्रंटलैंड में जो शिखर सम्मेलन हुआ था 1987 में, उसमें पहली बार जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जो है अवधारणा या कॉन्सेप्ट का जो है प्रतिपादन किया गया था। धारणीय या स्थायी विकास शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग आईयूसीएन ने अपनी विश्व संरक्षण नीति में किया था। धारणीय विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट के पांच प्रमुख क्षेत्र हैं: जल, ऊर्जा, स्वास्थ्य, कृषि तथा जैव विविधता या बायोडायवर्सिटी। भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पादन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? जल विद्युत, क्योंकि ये न्यूनतम प्रदूषण को उत्पन्न करता है। पर्यावरणीय निश्चयवाद, जिसके भी पीछे बात हुई थी, जो औद्योगिक क्रांति से जुड़ा हुआ शब्द है, ये धारणा जो है इसके प्रतिपादक थे कार्ल रिटर। सतत व स्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है? ये नवनियतिवाद की अवधारणा से संबंध रखता है। जीवों के पारिस्थितिक कारकों का योग पर्यावरण है, ये किसका कथन है? ये ए फिटिंग का कथन है। इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, खासकर टीईटी में या UPSSSC में। भूमिगत जल के दोहन के कारण संसार का कौन सा शहर सर्वाधिक प्रभावित हुआ है? तो ब्रुकलिन शहर है यूएसए का, जहां पर जो है भूजल के अत्यधिक दोहन के कारण वहां पर जो है पानी की बहुत ज़्यादा स्कैरसिटी उत्पन्न हो गई थी। ओजोन स्तर या ओजोन लेयर में क्षरण का सर्वप्रथम पता किसके द्वारा लगाया गया था? जोसेफ फोरमैन 1985 में जो है इन्होंने ओजोन लेयर डिप्लीशन का सबसे पहले पता लगाया था।
संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2002 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया था? सतत विकास का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में घोषित किया था। सतत विकास के लिए आवश्यक क्या-क्या चीजें हैं? जैव विविधता यानी बायोडायवर्सिटी का संरक्षण किया जाए, प्रदूषण का निरोध एवं नियंत्रण किया जाए और निर्धनता को घटाना, क्योंकि सतत विकास में ये भी अवधारणा है कि निर्धनता भी प्रदूषण के लिए एक कारक है। अंतर्राष्ट्रीय हाइड्रोलॉजिकल दशक ये कब मनाया गया था? 1965 से 74 के दशक में ये मनाया गया था। दक्षिण पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका का नरक किस नदी को कहा जाता है? टेनेसी नदी को कहा जाता है, क्योंकि ये अत्यधिक प्रदूषित है। भारत की दामोदर नदी परियोजना किस नदी परियोजना की अनुकृति है? तो भारत में जो दामोदर नदी परियोजना स्थापित की गई थी वो टेनेसी नदी घाटी जो यूएसए में है, जिसको अभी बताया ऊपर कि ये <clears throat> USA का नरक कहा जाता है, तो 1940 में यूएसए में टेनेसी घाटी परियोजना चालू हुई थी, उससे ही भारत में दामोदर नदी परियोजना को एक्स एक्सेप्ट किया गया। विश्व का सर्वाधिक अवसाद का परिवहन करने वाली दो नदियां कौन सी हैं? तो सबसे ज़्यादा अवसाद जो है का परिवहन करती है येलो नदी चीन का, चीन की, एवं गंगा नदी जो है भारत की। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान, जिसको हम कॉमनली नीरी नाम से भी जानते हैं, तो ये कहाँ पर स्थित है? नागपुर में स्थित है। अब पर्यावरण संरक्षण के लिए कुछ अंतर्राष्ट्रीय प्रयास किए गए, उनके बारे में बात करते हैं। तो संयुक्त राष्ट्र मानवीय पर्यावरण सम्मेलन ये 1972 में स्टॉकहोम स्वीडन में हुआ था। यहीं पर जो है पहली बार जो है पर्यावरण दिवस मनाने के लिए एक प्रस्ताव को पारित किया गया था, जिसको बाद में जो है यूएन जनरल असेंबली ने अपने जो है घोषणा पत्र के द्वारा स्वीकृत कर दिया था। मॉन्ट्रियल संधि प्रस्ताव ये उन्नीस सौ सत्तासी में हेलसिंकी में साइन हुआ था और इसमें जो है सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स के प्रतिबंध पर प्रतिबंध लगाने के लिए संकल्प लिया गया था, जो कि ओजोन क्षरण के लिए प्रमुख रूप से जिम्मेदार होती है। पृथ्वी शिखर सम्मेलन ये उन्नीस सौ बावन में हुआ, बानवे में हुआ था सॉरी, और ये रियो डी जेनेरियो नामक जगह है ब्राजील में, वहाँ पर ये संपादित हुआ था। क्योटो प्रोटोकॉल 1977 में साइन हुआ था जापान के क्योटो शहर में, और इसमें ग्रीन हाउस गैसेज के उत्सर्जन पर प्रतिबंध लगाने के लिए एक संधि की गई थी। जोहान्सबर्ग सम्मेलन 2002 में हुआ था, जिसको पृथ्वी टेन कहते हैं, क्योंकि ये पृथ्वी शिखर सम्मेलन जो ये हुआ था उसके ठीक 10 साल बाद हुआ था। तो इसको आप याद ऐसे भी रख सकते हैं कि पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, उसमें 10 साल आप और जोड़ दीजिए तो पृथ्वी टेन हुआ था, और जिसको जोहान्सबर्ग सम्मेलन के नाम से जानते हैं। कोपेनहेग सम्मेलन ये 2009 में डेनमार्क में हुआ था।
इसमें कार्बन उत्सर्जन में कमी का संकल्प लिया गया था। तो आज के वीडियो में जो भी हम लोगों ने फैक्ट देखे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और पेपर में सीधे सीधे इसी तरह से आते हैं। अगले पार्ट में हम लोग खाद्य श्रृंखला, खाद्य पिरामिड, बायोम क्या होता है और ऊर्जा, कौन सा पिरामिड सीधा होता है, कौन सा उल्टा होता है, लिंडमैन का नियम क्या है, ये सब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद।